हाँ जी स्टूडेंट, सेमेस्टर 3 income tax, कुछ बच्चों के लिए ये बहुत इजी सब्जेक्ट है और कुछ बच्चों के लिए ये बहुत मुश्किल सब्जेक्ट है। जिन बच्चों ने स्टार्टिंग से स्टडी कर लिया है उनके लिए बहुत आसान सब्जेक्ट है, जिन बच्चों ने स्टडी नहीं किया उनके लिए बहुत मुश्किल सब्जेक्ट है। तो आज इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि सर टाइम कम बचा है, 26 दिसंबर को एग्जाम है नॉन कॉलेज का, 28 दिसंबर को एग्जाम है ऑनर्स का, और जैन फर्स्ट वीक में एग्जाम है प्रोग्राम का। तो ऐसा क्या CHAPTER हम स्टार्टिंग लेके चलें जिससे कि हमारे लिए बहुत आसान हो जाए, तो उन्हीं CHAPTER पे मैं डिस्कस करने वाला हूं। नंबर 1, आप करें बेसिक प्लस इसके साथ रेजिडेंशियल स्टेटस। सर बेसिक और रेजिडेंशियल स्टेटस की अगर हम बात करें ना, ये हमारे कितने नंबर का रोल प्ले करेगा एग्जाम के अंदर, तो सर इसमें से जो क्वेश्चन आएंगे ना वो तकरीबन तकरीबन आप 10 नंबर का मान लीजिए। दूसरे नंबर पे आपको करना है house property. Sir house property कितने नंबर का आएगा एग्जाम में? सर 10 नंबर का आएगा। सारी वीडियो मैंने यूट्यूब पे डाल दी है। सर तीसरे नंबर पे क्या करना चाहिए? कैपिटल गेन। कितने नंबर का आएगा सर? 10 नंबर का। सर चौथे नंबर पे क्या करना चाहिए? सर डिडक्शन। कितने नंबर का आएगा सर? 6 नंबर का। सर पांचवें नंबर पे क्या करना चाहिए? सर सैलरी। कितने नंबर का आएगा सर? 15 नंबर का। तो आप देख सकते हैं 10, 20, 30 और 15, 45, 45 और 6 यानी 5, 50 नंबर। आप इतने CHAPTER को अगर कर लेते हैं ना तो मैं कहूंगा आप 50 नंबर स्कोर कर सकते हैं। इसके साथ कुछ और CHAPTER है, मैं वेटेज के साथ बात कर रहा हूं। यहां पे बहुत बच्चे कह रहे थे सर वेटेज बताओ, वेटेज बताओ, उसके अकॉर्डिंग चल रहे हैं। छठे नंबर पे करिए सर क्लबिंग।
सातवें नंबर पे करिए sir set off and carry forward. Sir आठवें नंबर पे करना है आपने अदर सोर्स। सर ये कितने नंबर का आएगा एग्जाम में? सर ये एग्जाम में आएगा आपका सिक्स मार्क्स, सिक्स मार्क्स और लगभग सिक्स मार्क्स। सेवेंटी फाइव का पेपर आएगा आपका और सेवेंटी फाइव इसी तरीके से आपके बनने वाले हैं। पचास पहले हो गए थे, अठारह ये हो गए, बीस मान लीजिए, सत्तर हो गए। पांच नंबर का भूला भटका कहीं से भी इन्हीं में से क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये हमारा CHAPTER का वेटेज है। एक CHAPTER मैंने अगर देखा जाए तो सर पूरे तो नहीं लिखे, आठवां CHAPTER बनता है हमारा एक पीजीबीपी। आठवां CHAPTER बनता है हमारा पीजीबीपी। सर प्रोग्राम के अंदर अगर प्रोग्राम की बात करें तो प्रोग्राम में तो ये छह नंबर का वेटेज है, लेकिन ऑनर्स में सर सीधा पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आएगा। ऑनर्स में सीधा पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आएगा। बड़ी सीधी सी बात है कि ये सारे CHAPTER अगर आप करते हैं इस अकॉर्डिंगली तो हो जाएगा। टाइम कितना है सर हमारे पास? आज है ग्यारह तारीख और आपका एग्जाम है छब्बीस से। हालांकि तेरह तारीख से रेगुलर वाले बच्चों का ई फाइलिंग वगैरह, ई फाइलिंग की भी मैंने वीडियो अपलोड कर दी है। तो मैं मान के चलता हूं कि आपके पास, क्योंकि ड्यूरिंग द बिटवीन एग्जाम भी होगा, तो आपके पास मुश्किल से दस दिन है। सब कुछ हम कट कर दे तो दस दिन है आपके पास, दस से बारह दिन, इससे ज्यादा दिन है नहीं। जो बच्चे पढ़ने चाहते हैं, इसके अंदर टोटल सैंतीस क्लासेस है। हाउस प्रॉपर्टी में सोलह क्लासेस डाली हुई है यूट्यूब पे। कैपिटल गेन अभी चल रहा है, कंटिन्यू है। डिडक्शन अभी नहीं हुआ, सॉरी हाउस प्रॉपर्टी की सैंतीस क्लासेस नहीं है, इसकी तो आपकी पांच क्लासेस मान लीजिए, इसकी सैंतीस क्लासेस है।
क्लबिंग ऑफ इनकम, ये सारे अभी नहीं हुए CHAPTER. तो मैं यही कहना चाहूंगा कि भैया अपनी क्लासेस जो बच्चे जितनी कैपेसिटी है वो उसके अकॉर्डिंग करें, और जो, जो पहले से पढ़ रहे हैं वो यूट्यूब पे पढ़ते रहें, कोई दिक्कत नहीं है, वो आराम से पास आउट हो जाएंगे। लेकिन एग्जाम आने तक मैं ये गारंटी लेता हूं कि जैसे भी होगा मैं पूरा वीडियो जरूर अपलोड करूंगा, क्योंकि क्लासेस का पहले वीडियो पहले कन्वर्ट करते हैं, कन्वर्ट करने के बाद प्रोसेसिंग होती है, फिर अपलोड होता है। एकदम से अपलोड करना पॉसिबल नहीं है। ये सारा मैंने आपको एग्जाम पैटर्न बताया, इसी हिसाब से पढ़ाई करिए, चाहे बच्चा जहां भी पढ़ रहा हो, मेरे से पढ़ रहा हो, कहीं और पढ़ रहा हो, इसी के अकॉर्डिंगली पढ़ते जाइए। अब उन बच्चों की मैं बात करूं जो स्केयर डरे हुए हैं या फिर जिनको कुछ भी नहीं पता, अब पढ़ना चालू करेंगे, उनके लिए बड़ी सिंपल सी बात है, यूट्यूब पे पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने एक छोटा सा काम किया अभी उन सभी बच्चों के लिए। सर यूट्यूब के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर आपका फ्री है, एप्लीकेशन पे जो बाकी का CHAPTER देख रहे हैं ना, ये सारे हो चुके हैं, पीजीबीपी स्टार्ट हो चुका है, ये पूरा सिलेबस उनका हो चुका है, अब टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि सर उनकी डेली क्लासेस चल रही है दो घंटे शाम को कुछ दिन में, तो उनका हो चुका है। अब वीडियो मैंने बोला भैया, मैंने बोल दिया कि जल्दी से जल्दी इसको रेंडरिंग करके यूट्यूब पे डालो जैसे भी हो सकता है, तो डालने का प्रोसेस भी तो एक एक होगा। अभी मुझे काफी टाइम लग गया था, आईटीआर बोल रहे थे बच्चे तेरह को, तो मैंने बोला भैया पहले आईटीआर डालो, आईटीआर आ रहा है पेपर में। तो मैं बात करूं एप्लीकेशन पे आप लोगों के लिए, जो बच्चे ने पढ़ाई नहीं किया है, जो बच्चे यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं वो यूट्यूब पे रहे, आप लोगों के लिए एग्जाम आ चुका है। यहाँ पे बच्चे ना बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो कि बहुत फाइनेंशियली स्ट्रांग है, और एक कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि बहुत फाइनेंशियली वीक हैं। अगर मैं बोलूँ ना कि आपको कोर्स मैं हजार रुपए में दे दूंगा, अगर बोलूँ आपको कोर्स हजार रुपए में दे दूंगा, कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनके लिए हजार रुपए बस, और कुछ ऐसे बच्चे हैं जो बोलेंगे फेल होना बढ़िया है। तो मैं हजार रुपए नहीं, हमारा कोर्स का प्राइस स्टार्टिंग से बहुत बच्चों ने बाय कर रखा है, बारह सौ पचास है। एग्जाम ओरिएंटेड के लिए सिर्फ सिर्फ जो बच्चा पढ़ने चाहते हैं उनके लिए पहले कोर्स की प्राइस मैंने कर दिया फोर डबल नाइन। सर ये प्राइस इंक्लूडिंग सारी चीजें हैं, सर्वर सारी चीजें इंक्लूडिंग हैं, जो कि बहुत बिग नहीं है। आप एक सिंपल सा मूवी देखने जाते हो उतना भी प्राइस नहीं है, पूरा कोर्स है। सर पूरा कोर्स का क्या होता है?
इतनी इतनी सारी वीडियो देखेंगे कैसे क्लासेस। मैंने इसके लिए पेड कोर्सेस में जो बच्चे थे एनरोल, एक तो मैं रिवीजन लेक्चर लेके आ रहा हूं, दूसरा यहां पे अगर पांच क्लासेस है तो तीन क्लासेस कर दी, यहां पे सोलह क्लासेस है तो इनको मैंने छह क्लासेस कर दिया, यहां पे सैंतीस क्लासेस है तो मैंने यहां पे बारह क्लासेस कर दिया, यहां पे कैपिटल गेन के अंदर अगर तीस क्लासेस है तो इस क्लासेस को मैंने सीधा सीधा मैंने रिड्यूस करके तेरह से चौदह क्लासेस कर दिया है। इसकी पांच क्लासेस है क्लबिंग की, मैंने एक क्लास में कवर्ड कर दिया उसको। सेट ऑफ की बहुत सारी क्लासेस है, इसको मैंने एक क्लास में कवर्ड कर दिया। अदर सोर्स की काफी क्लासेस है, एक क्लास में कवर्ड कर दिया। पीजीबीपी कंटिन्यू चल रहा है। तो सर वहां पे मैंने क्या करा है, हर वीडियो के अंदर स्टार लगा दिया है, मतलब आपको दिखेंगी सैंतीस क्लासेस, लेकिन जो आपको पढ़ना है एग्जाम ओरिएंटेड सिर्फ पढ़ना है, उसके अंदर सिर्फ मैंने कितनी क्लासेस रखी है सर, उसके अंदर सिर्फ मैंने दस बारह जो को पढ़ने के बाद गारंटीड कहता हूं आप पास हो जाओगे। पास की छोड़ो, अच्छे नंबर लेके आ जाओगे। अगर आप जेन्युइनली पढ़ना चाहते हो तो आइए। कोई बच्चा बोलता है ना सर फाइनेंशियली हमारा स्ट्रांग है, मैं आपके साथ खड़ा हूं आपकी मदद करने के लिए। आइए, नीचे मैं कमेंट में पिंग में मैं नंबर डाल रहा हूं, आप उससे बात करिए। अगर आपकी आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट ना हो तो मुझे बताइए। अभी सेमेस्टर पांच के पेपर थे, हजारों बच्चों के हमने रात रात तक डाउट सॉल्व किए, चाहे बच्चा यूट्यूब का था चाहे बच्चा कहीं का भी था। सर पेड के अंदर मैंने पहले से ही क्लासेस ले लिया है, अब मैं खरीदने के लिए नहीं बोल रहा, यूट्यूब पे थोड़ा डिले डल रहा है, रीजन है कन्वर्ट फिर अपलोड, क्योंकि कन्वर्ट होने में टाइम लगता है, इतने सारे सिस्टम है नहीं और इतना महंगा सिस्टम भी नहीं है कि भैया जो दो मिनट में कर दे। एक घंटे की वीडियो को कन्वर्ट करने में ना, जो बहुत सारे ऐसे ही बच्चे होंगे जो जानते होंगे, दो से ढाई घंटे लग जाते हैं एक वीडियो को कन्वर्ट करने, उसमें सारी चीजें लगाना है, कन्वर्ट करना। तो मैं ज्यादा से ज्यादा दो क्लासेस डाल सकता हूँ। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ यही कि सर मेरा भी बहुत ज्यादा मतलब कि मैं डर गया हूं कि भैया कैसे यूट्यूब वालों का जल्दी से जल्दी सिलेबस खत्म करूं मैं बच्चों का। ऑफलाइन वाले जो बच्चे मेरे पास आ रहे हैं वो तो पढ़ रहे हैं, जो लाइव ले रहे हैं ले रहे हैं। टेन ईयर लीजिए, पढ़ने का तरीका जो बच्चे कहीं भी पढ़ रहे हैं सर टेन ईयर लीजिए। टेन ईयर के अंदर क्वेश्चन सिस्टमेटिक दे रखा है और उसके हिसाब से आप करिए। और जे आ, आ, गिरीश आहूजा की बुक के अपेंडिक्स को करिए, गिरीश आहूजा, गिरीश आहूजा। और सर टेन ईयर ले लीजिए आप शिवदास की। सर ये टेन ईयर जो शिवदास का मैं हर बार क्यों बोलता हूँ, कोई प्रमोशन नहीं है सर, मेरा ही टेन ईयर है वो। उसके अंदर जब मैं पढ़ा रहा हूं तो सारे एक्सपीरियंस को डाला है और उसके अकॉर्डिंग सिस्टमेटिक करा है, सब हर किसी का चार्ट है, हर किसी का सारी चीजें डाला हुआ है। तो बस मैं आपसे यही कहना चाहूंगा सर, अब टाइम बर्बाद मत करिए।
अब मत वेस्ट करिए टाइम, टाइम जा रहा है, सिर्फ 10 दिन बचे हैं। मैं डेली बेसिस पे स्ट्रेटेजी लेके आ रहा हूं, जो बच्चे पढ़ रहे हैं। आप अगर स्ट्रेटेजी जानना चाहते हैं तो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, एप्लीकेशन पे वॉइस एसएमएस आता है, आप कोर्स लीजिए मत लीजिए, स्ट्रेटेजी तो मैं दे रहा हूं। आप कहेंगे ना सर जो कोर्स लेगा उन्हीं को, नहीं, मैं गाइड सबको कर रहा हूं। सर कोर्स के अंदर लिमिटे-, लिमिटेशन है, हमारा जो एप्लीकेशन है उसके अंदर ऐसा फीचर है ही नहीं कि कोर्स को फ्री किया जाए। अगर कोई ट्यूटर देख रहा होगा तो वो समझ सकता है मेरी बातों को कि भैया जब हम एप्लीकेशन बनवाते हैं तो वहां पे बहुत सारे लिमिटेशन भी आ जाती हैं जो कि इंटरनली है, वो है हमारे साथ, तो उसको हम फ्री तो नहीं कर पा रहे हैं। फ्री करने के लिए हम आपके साथ यूट्यूब पे अवेलेबल हैं। तो बस आप सभी बच्चों से यही कहना चाहता हूं कि सर आपके बहुत सारे पेरेंट्स की उम्मीद है। मैं बात करूं तो बहुत सारे पेरेंट्स आपसे उम्मीद करते हैं, आप लोगों की बहुत सारी उम्मीदें जुड़ी हुई हैं। आपकी उम्मीदें आपके पेरेंट्स कर रहे हैं, आपके ब्रदर सिस्टर कर रहे हैं, आपके आस पड़ोस वाले कर रहे हैं, आपके जूनियर कर रहे हैं, सभी को उम्मीद है कि बच्चा अच्छे नंबर से पास होगा। डोंट वेस्ट योर टाइम्स, अभी स्टार्ट करिए, पढ़िए। 10 दिन बचा है, 10 दिन के बाद जब आप एग्जाम दे देंगे ना तो रिजल्ट आएगा तो सब पूछेंगे, और अगर उस पेपर में पास नहीं होते तो आप भी खुद से पूछोगे और दुनिया भी पूछेगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। पास हो गए ना कोई कुछ नहीं करेगा। 50% नंबर लाने जरूरी है सर, 50%। अगर आप 50% मार्क्स नहीं लेके आए ना तो कोई फायदा नहीं है कॉलेज का, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो सभी बच्चों को मैं कहना चाहूंगा स्टार्ट कर दीजिए फटाफट। नहीं खरीदना, म-, मैं हर किसी बच्चे को नहीं बोल रहा कि आप कोर्स को खरीदिए सर, यूट्यूब पे सारी वीडियो मैं डाल रहा हूं धीरे धीरे, वहां से पढ़िए। वहां पे क्या दिक्कत आती है सर, नंबर 1 एडवर्टीजमेंट आता है। मैं खुद यूट्यूब चलाता हूं, कहता है क्या डाल दिया है उन्होंने, इतना सारा ऐड देखना पड़ता है। नंबर 2, आपको वहां पे लाइव क्लास का नहीं है, डाउट सेशन वहां पे मैं कोशिश कर रहा हूं कि डाउट सेशन लूं। इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन नहीं है सर हमारा कि मैं डाउट सेशन के लिए पूरी टीम खड़ी करूं, क्योंकि उनको भी सैलरी देना पड़ता है, और यूट्यूब पे समझ सकते हो कि फ्री की क्लासेस तो सैलरी कहां से दूंगा। तो बस ये चीजें हैं। तो फिर भी मैंने एक पर्सन अपॉइंट किया हुआ है जो कि सारा काम करता है हमारा, तो उसको भी यूट्यूब पे जाने में टाइम लगता है और मैं भी लगा रहता हूँ। अब मैं सुबह से क्लासेस भी ले रहा होता हूँ, उनको मैं गाइड भी कर रहा होता हूँ। तो आप थोड़ी सी मजबूरी को भी समझिए, आप यूट्यूब पे क्लासेस लीजिए, बस पढ़ना चालू करिए, मैं आपके साथ स्टैंड करता हूँ। सर वहां पे आपको एक लाइव क्लास मिल जाता है, लाइव में अनलिमिटेड सर डाउट पूछिए ना, कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरा आपको वीडियो थोड़ा सा कम पढ़ना पड़ेगा। जो बच्चे डर गए हैं तो मैंने सिंपल सी बात करा है, कोर्स का मैंने प्राइस भी बोल दिया, जो बच्चे यूट्यूब पे हैं जितने दिन बचे हैं उसके लिए 499, कमेंट में जाइए, कस्टमर केयर से बात करिए कि सर आपके एप्लीकेशन पे बारह सौ पचास रुपये शो हो रहा है, लेकिन सर ने प्रॉमिस किया है कि चार सौ निन्यानवे का, आपको चार सौ निन्यानवे का मिलेगा। आप उनको बोलिए, कूपन कोड दे, आपके प्राइस को रिड्यूस करे, जो करे व्हाटएवर, मैं आपके लिए लड़ूँगा और आपका कोर्स चार सौ निन्यानवे में करवाऊँगा। और जो बच्चे फाइनेंशियली वीक है ना, जिनके पेरेंट्स नहीं है, कोविड में जो लॉस हुए थे, उनका फी मैं पेड करूँगा, उनका फी मैं पेड करूँगा, क्योंकि एप्लीकेशन पे फ्री कोर्स नहीं है, उनको मैं करवाऊँगा। बस सही डॉक्यूमेंट आप सर्व कर दीजिए, आपके लिए मैं खड़ा हूँ, बस पढ़िए आप, मुझे को आपसे रिजल्ट चाहिए, बस मैं ये चाहता हूँ। तो sir thank you so much. थोड़ा मैं एग्रेसिव भी हो गया, थोड़ा मुझे डर भी लग रहा है, आप भी इन बातों को समझिए। मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में।